जन सुराज पध्यात्रा के सुत्रधार प्रशांद किशोर ने तेजस्वी यादव पर चल रहे प्रश्टाचार के मामलों की जाच पर तंस कसते हुए कहा राजनितिक मॉरालिटी का जो कमपास है वो अतना नीचे गिर गया है कि वो जमाना चला गया कि किसी पर CBI या कोई भी जाच एजनसी चार्च शीट डायर कर दे और कोई स्तीफा दे दे साथी प्रशांद किशोर का ये भी कहना था कि लोगसभाच चुनाओं से पहले बिहार में कोई परिवर्तन नहीं होगा मेरे भाई राजनितिक मोरालिटी का जो कमपास है वो इतना लो है कि अवो जमाना चला गया कि किसी पर CBI चार्च शीट कर दे और वो इस्तिफा दे दे तो मुझे तो नहीं लगता है कि जिस तरह की राजनित ये लोग करते हैं CBI के चार्च शीट करने से ये कोई इस्तिफा देने वाले हैं या पत छोड़ने वाले हैं जहां तक सरकार की स्थिर्टा का सवाल है मेरी जो थोड़ी बहुत समझ है मैं नहीं समझता हूँ कि लोगसवा चुनाओं से पहले कोई बड़ा परिवर्तन होने वाला है जिस दिन ये महागडबंदन बना था और पतरकार बंदू बहुत उत्साह में कुछ लोग ये बता रहे थे कि ये देश ब्यापी इसका असर होगा उस दिन भी मैंने ये कहा था कि महागडबंदन विहार स्पेसिफिक गटना है और ये लोगसवा चुनाओं तक इस स्वरू मैं नहीं होगा और मेरी बात उलडी शरिता रफोनी शुरू होगओ मांजी जी एक आदमी निकल गया है, कुछ वाही निकल गयाए, देखिये, जब आप सरकार चलाते हैं तो अच्छ दल भी आप शात में मिलकर सरकार चला सकते हैं, लेकिन सरकार चलाना एक बात है, और सात में रहके राजनीत करना चुनाओ लड़ना अलग बात है साथ दलों का गटवंदन आपस में बैठके तालमेल बैठाकर राजनीत कर ले चुनाओ लड़ने ये संभाव नहीं है मेरा भी अपना दस साल का अनुब हो रहा है आप इतने लोगों की आसाओं अपेच्छाओं को ए दिवर्तन आपको पिहार की राजनीतिक स्थिती में और यहां के राजनीतिक दलों के फॉर्मेशंस में दिखेगा अगला बिधान सबा का चुनाओ ऐसा नहीं होगा कि साथ दलों का महागडवंदन एक और और एंडिये एक और वो नए फॉर्मेशं में ही चुनाओ होगा यह बात मैं जिस दिन से महागडवंदन बनाए उस दिन से कह रहा हो दर्भंगा से आलोग पुंच की रिपोर्ट